हेलो दोस्तो एस फोर सुलेन के चनल पर मैं सुलेन आपका एक बात फिर से वलकम करता हूं दोस्तो आज क्लास 9 के IT में हम लोग बात करें अपने सब्चेक्टिव स्किल्स के एक और नहीं चक्टर दोस्तो आज का जो अपना चक्टर है वो है लीडा एंट्री एंड की बोर्रि टूल आप किस तरीके से कीबोर को यूज करते हैं माउस को यूज करते हैं और इसके अलावा हम लोग यहां पर बात करने वाले होंगे कि कैसे आप दोड़ी ज्यादा से अपने डीटा को अपने अपने स्टोर करवा सकते हैं जिसके लिए कुछ टैखनिक्स वगरा जो है व किबोर्ट के ऊपर कौण कौन को सी कीज को यूज करते हैं हर की का नाम होता है और काम क्या है वह सारी बात हैं कियो कि यहां और बिसकुस करेंगे की और किकिस थी तरह से दोष्टो फवनक्शन पशन इंपोर्टंट झी बिसकस करेंगे m iTunes को मिन जो किस तरह की से आपको रखने हैं यह कुछ डिसकस करेंगे की बॉर्ड यहां डिसकस करेंगे डिसकस करेंगे और साथ में हम लोग यहां पर बात करने वाले होगे सब्सक्राइब कर लिए जिससे की आगे आने वाले सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंसके इसके लावा दोस्तों आगे जाते हैं अगे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर कीजिएगा उसके लगा आप मुझे कुछ भी पॉजिटिव जो कि कमेंट से जो कुछ भी कि आना चाहिए जरूर आप मुझे रगें बताइद के ज्यक्रा आसे बताएगा सर्फक्राइगा सबब्सकर को लेकाए किबर क्या अंत каче Boro Army से कॉमर जोहिए हैं दोस्तों अपना डीा जो है वो में प्रॉस करते हैं जिस बॉर्ड के ऊपर बहुत सारी की इसलिए पहां प्रॉसके वहां पर बहुत सारे आपके पास नंबर्स हैं अब तो बहुत सारे आपके पास Goat Keyboard के बारे में गारobs कीबोर current फीज करते हैं सारे जंवरी華री की अधिके तो आज कर सकती है लेकिन इतनी तो ही है अब दोस्तों आपके पास जो है वह सारे बढ़ाने के लिए बहुत सारी और इक्ष्ट्राट नीज अपने कीबोर्ड होती है तो यह जादा भी हो सकती है लेकिन इक स्टांडर कीबोर की उपर कम से कम आपको 104 कीटू मिलेगी ही इसी रहाँ दोस्तों बात करें तो अब हम बात करने वाले टच टाइपिंग को लेकर कि कि टाइपिंग क्या होता है तो जो हो सकता है आपकी स्पीड अच्छी हो अगर नहीं है तो आप उसको इंक्रीज कर सकते हैं और उसके लिए हम लोग इस चाप्र को विस्कस करें तो टैच टाइपिंग क्या होता है तैच टाइपिंग का मतलब होगा दोस्तों के बिना कीबोर्ड को देखे हुए जैसे कि मैं दोस्तों यहां पर कुछ टाइप कर तो वह मेरे पास क्या किया यहां तैपिंग करते करते आपको फील हो जाएगा के या इस पिंगर के पास लिए यहां मतलब इसकी की क्वर्ड। यहां पर कि और को संसी कहां पर और तो कह सकते हैं इसको लोग को फील करते हुए अपनी इसको ट्रेस्ट कर सकते हैं इसी टाइब से कह सकते हैं, in this way, a user can type on the keyboard, ठीके तो वो user जो है, वो keyboard को use करते वे, type कर सकता है, spontaneously, by placing his or her hand on the keyboard, without looking at any of the keys, तो बिना किसी keys को लेखे वे, वो फटा फट से type कर सकता है, it significantly improves the typing speed and eliminate errors, तो इससे क्या होता है, दोस्तों कि हम लोग इत्तौपने speed की type करा सकते हैं, typing की speed सकते हैं, और साथ में, जो errors आते हैं, अपने typing के time पर, वो भी अपनी कम हो जाती है, तो touch typing के हैं, दोस्तों यह आपको समझ में आड़े होगा, एक simple से line में कहूं, तो बीना keyboard को देखे हुए, आप जब typing करते हैं, और वो भी accurate typing करते हैं, तो दोस्तों आपकी क्या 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 हैं, तो दोस्तों कह सकते हैं, keys के साथ, keys on keyboard ने, the combination of keys are used to access run program or use to use as shortcuts, तो दोस्तों कई बान पर आपको स्पोसर कर सकते हैं, आपकी पाईल सेव हो जाती है, इसी थाप से कई बान आप जो है F5T को लबाते हैं, तो आपका आपका जो कह सकते हैं, ब्राउजर है या बैक्स ट कर सकते हैं तो बहुत सारी की है अलग अलग तरिकों से आप यूज कर सकते हैं इसलिए आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपकी पीज को रिफ्रेश करेंगे लेकिन दोस्तों यही एप अगर अब यूज करेंगे तो वहां पर जो है वो क्या कर देगा यही एप अगर आप नोट पेड में यूज करेंगे तो यही की किए के अलग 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 अप्लिकेशन के अंदर अलग अलग फंक्शन भी हो सकते हैं इसी चैप से बात करते हैं एनिस टैंडर कंट्वीटर कीबोर् है यह फिर से अलग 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 फार्ट में डिवाइड हो जाता है अपने फंक्शन के अकोड़िग दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं वह आपके पास अलफा न्यूमेरिक की अलफा न्यूमेरिक का मतलब जिसना अलफाबेट्स भी है और साथ में न्यूमे की आते हैं याद रहेगा राइट साइड के अंदर और आपके पास नियूमेरिक पेड इस ताप से अपने पास है नुमेरिक के अपने पास है आपको जो की यह दिखरा है जहान में इसको लोग कैशलोग के लाइट दिखनी उसके तश नीची इसी टाइब से नेक्स्ट जैसे कि आपके सकते प्लस है माइन से मल्टिप्लाई है डिवाइड है डिवाइड है इसी ताइप से आपके पास है जिसको कहते हैं फंक्शन की अपके पास होती है और अलग-अलग सफ्टेंट के अपके लिए होती है एक तू से आपको फाइल यह पोल्डर को रिनेम कर सकते हैं ऐसी ऐप पाइफ को यूज़ करते वे आप डेक्स्टॉप की ऊपर जाकर निकर फाइब करेंगे तो आप उसको रिफ्रेश कर सकते हैं इसी तरीके से दोस्तों नेक्श्ट नेविगेटर की जैसे आप देखते हैं कि आप जो टॉप बॉटम में या पर राइट साइड के एरों में फो यूज़ करते हैं तो फोर की तो यह हो जाती है और फोर की और उती दोस्तों आपके पास में जैसे है एंड है पेज अप है और पेज डाउन है तो फुल मिलाके आपके पास एट कीज होती जिसको अपन यहां करसर मुवमेंट की आपके नेविगेटर कीज भी कह देते हैं इसी ताइप से आपके पास आता है कॉम्बिनेशन की का मतलब होगा जो एक के एक अकेला नहीं काम क चांट्रोल के साथ एस दबाना पर सकते हैं से दोस्तों करने के लिए एसी दोस्तों और के साथ दबाएं गैके तो आपको फुरिंट कर सकता है तो इस तरीके से आपके पास कुछ कीस थी जो हम लोगों नहीं यहां पर डिसकस करी और लाश्ट में जाते हुआ आपके पास एक टॉगल की यह आती है तो दोस्तों टॉगल की आपके पास क्या होगी जैसे कैप्स लोग आप ऑन और ऑफ करते हो ठीक है इसी डोस्तों इसको एक बार दाने पर ऑफ करते हो वाफस दबाने पर उप तो ऑन है तो अफ हो जाएगी आफ है वाफस और शौन होजाएगी इसको उल्टा करना जो बिखते हैं यह इंदिके की पर है उसके आगे लिखावा थे होता है नलोग के और स्कॉरड लोगते तो three keys होती है, जो अपनी टॉबल की कहाती है इसाथ अगर आप नेक्साश बात करें तो आपने पास एक table के तुरू में आपको बताने वाला है। कि कुछ बेसिक keys के बारे में कि वो कि क्या काम करती है। दोस्तो सबसे परiva तब हो दोब चला उपन्सेरा सकते हैं तो इट लूक्सक्ष घंडोपके पाते हैं ऊपके पाते हुए कृख आपके डिक करते तोस्ट है कιम आपकर सकते। उसको किसी की जगें की जगें intact को यूज करते हैं ईसी टैप की क्या करती है एक दूसरी जगे पर रोग देखें ऐसे करसर को अगर आप दोस्तों, अधे आदे इंच पर और आगे की तरफ बेर्ड वह करती है तो ठीकिए इसी टाइब से आप कई बार जो टेबल्स में करतें चो इसाइक ऐसे बात करें बात करें बढ़ करने का काम करता है एक डिलीटे क्या करता है कि आपके करसर के जो राइट साइड वाले कंटेंट है इसको डिलीट करने का काम करता है यहाँ पर यह इसी टाइप से हम लोग कह सकतें क्लिक करने के जए का करते हैं है तो आप किसी भी जो आपका एक्जी क्लिए के लिए के लिए इसी तरीके से कुछ और की प्रोसेस होुआ जो है आपके पास और रइट का अप्षिन और और ला लीए अब दोस्तों अगर आपको कुछ टाइब करें तो आपका ओर राइट होना स्टार्टन के दोस्तों अगर आप दोस्तों के अउसे दोक्युमेंट के अदर आप उस कह सकते हैं परेग्राफ के यह उस डॉक्यमेंट के तॉप में आ जाना चाहिए तो इसी तरीके से पेज आप और पेज डाउन है एक पेज का जो डिस्प्लेइब के है यह जो भी आपने जूम कर रखा जितना भी आपका एक पेज का अधिक तो एक पेज आप उपर औ और पेज डाउन कितनी है ऐसे ही हैरो की से जो मैंने बतायाता है लेफ्ट राइट टॉप और वाटम की तरफ अगर आप मूव करवाना चाहते है अपने करसर को तो इन हैरो की को आप यूस ले सकते हैं इसी तरीके से कुछ और की भी है जैसे के शिप्ट की है कंट्रोल की ह है और की तो यह चो है आपके पास कोंबी अपनिशंशन की सातव मोगर करने के दिया सकते कि हो beginners कंट्रोल की शचाहते हुंI तो इस तरीके से किया है अब आपके कीबोर्ड में नोसे 3 रोख होती है जैसे एक होता है q, w, e, a, r, t, y उसके बाद आपके पास a, s, d, a, g और उसके निचे z, x, e, v, b वाला तो दोस्तो यहां पर आपके पास यह वाली जो रोख है यहां पर कह सकते हैं काथ आपके आपके पास आपके लिखावा आपके पास इन पास यहां पर आपके पास घाड की होती है आपको यहां से आपको अपनी की आपको यहां से चोटी वाली जो फिंगर है दोस्तों वह रखनी होती है के ऊपर a VSBF और यहां से दोस्तों आपको रखना से स्यायक लूकी लुपर आपकी फिंगर्स चलती है दोस्तों यहां इस तरीके से आपको देखना है दोस्तों सिंपल सा है आपको यहां पर इस तरीके से आपके पास समझें आ गया होगा इसी तरीके से नेक्स्ट आपके पास वह है डाइड पॉर टाइपिंग करना है कहां से आपको टाइपिंग करना है यह कुछ चीज़ें आपको बताएगा जिसे दर कर सरी इस वहां पर शो कर रहा है तो अम लोग कह सकते हैं तो अम लोग कह सकते हैं तो आपको जहां पर भी रखना है आप वहां लेकर जा सकते हैं या तो कीबोर के थूँ या माउस के थूँ भी इसी तरीके से दोस्तों अगर अपनेक्स बात करें तो पोजिशनिंग आफ फिंगर से वैसी जैसे कि मैंने आप से कहा था कि फर्स्ट जो आपको सबसे उपर दिखाए तो उसको लोग नंबर रो कहते हैं उसके लिचे अपर रो है उसके बाद में आपके पास भूम रो है किस तरीके से पोजिशन रखनी है दोस्तों वह उसके लेल से आप देख सकते हैं और साथ में कलर भी आपको बताए जगा है और जो जे है वह आपके पास यहां पर जिसको हम लोग कह सकते हैं कि गाइड की आपके पास है तो फिंगर कैसे आपको सेट करनी है वह मैं आपको पहले भी बता चुका हूं इसी तरीके से दोस्तों अगर आपन देखें टाइप करेंगे कैस तरीके साफ दिलिट करेंगे वह हम लोग यहां डिसकस करें सबसे पहले यह प्ले सब्सक्राइब करना चाहरे हो इसी तरीके से प्रेस देटर ऑन दे कीबूर्ड अकॉर्डिंग उसको अपको आपको कर सकते हैं इसी तरफ से डिलेbuch कर सकते हैं इसी टाप से डिलिटिंग टैक्ष्ट है तो आप यहां पर आपको दो Doctor कर सकते हैं और अट सबीट की को सकते हैं तो दोस्तों इसी तरीके से फार डिलीटिए और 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 सेंटेंस आप किसी और सेंटेंस को क्या कर सकते हैं उस वे स्वाडैक्ट合क के बाद आप की को अबेगर रही अगर को read खांब को तुझ करने के लिए आपको क्या है कि हैं यहां से निवे सकते हैं यह नहीं तो आपके पास जो है इसी तरहें से अपने बात करें तो सिंबल और पंचुएशन से दोस्तों कुछ सिंबल आपको सीदी निख जाएंगी आप की आपके पास कॉमा है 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 आपके पास में या आपके पास क्या सकते हैं इसी तरीके से कुछ और सिंबल्स भी है जो अगर प्रेस करते तो नहीं दिग रहा है अलगी टाइप करने पर की सो वही है शिफ्ट के साथ दबाएं कि दोस्तों उपर की तरफ जो लिखा वह वह प्रिंट कर देगा और यू लाइन में जाना चाहरे है बागी सब कुछ कॉमन है आपको जो टाइप करना आप कर सकते हैं इसी तरीके से नेक्स अगर अपन बात करें कुछ रूल से तो लर्न टाइपिंग यूज ऑल फिंगर्स आपको सारी फिंगर्स को यूज नहीं करें पूरे सारी की सारी हमारा रखना आप कैसे बैठें क्यूंकि अगर आप सोची है अगर आप सोते हुए टाइप कर रहे हैं तो आपके टाइपिंग की स्पीड कैसी होगी और दोस्तों कर अब चब्सक्रिब हो तो दोस्तों वहां पर वी टायपिंग की स्पीड बहूत स्लोव देगी एक की पॉजिशन कैसी है इसी अपकी ऐलबो कैसे आपका बैक कैसे है आप कैसी चेर पर बैठे डिवल कितनी नूर आप से कह सकते हैं इस तरीके सब्सक्राइब कितनी जादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही आपकी स्पीड जो है वह बढ़ेगी जैसे ऐसा होता है कि आप एक दिन के अंदर आपने एक पेरिग्राफ लिग दिया और खतम कर दिया और यह होता है कि आप बार थोड़ थोड़ दिर बाद में कुछ टाइप करते रहते हैं तो दोस्तों लोगों की इस पीड़ा फास्ट होगी जो रेगुलर टाइपिंग करते रहते हैं इसी तरीक आपके पास यहां हम लोग डिसकस करें तो आपको यहां पर ध्यान रखना है कि आप एकदम सीधे होकर के बैठे हैं इसी टाइप से कीप यूर राइट एंगल यह दियान रखना है फिर स्क्रीन विद यूर हैं स्लाइटली टिल्टेड फारवर्ड इसी तरीके से नेक्स हम गरand करें इमेस्ट देख सकते हैं टाइपर।फटर है यांपर रना है कि आपका कीबोर है जो दॉनख्र और एक वैप डिण पर गरफी का फलोर से विसी टाइप बात रहे करें चेयर हुए शहां हो एकदम अफ्रटेवल वाली होनी तह difficulty बूर्ट व कुछ पॉंटिंग डिवाइसे अपने आएंगे जिसना हम लोग डिसकस करने हाई तो आपके पास माउस को तो आप लोग यूज करते हैं अब माउस किस तरीके से काम करता है वह आपके पास आपके पास इनकूट डिवाइस तो होता ही और साथ में इसको कहते हैं माऊस के अंदर राइट क्लिक होते हैं अपने पास डाइप के बटन सो एक आपके पास बीच में स्क्रॉल में धुर्ट होता है इसको आप अपने डॉकिमेंट को ऊपर निचे करने के लिए आप उसको लेते इसी तरीके से हम लोग जानते हैं कि जब आप क्लिक करते हैं कई बार सिंगल क्लिक करते हैं कि यह निए डबर क्लिक करने का मदलब है किसी फोल्डर को ओपन करें तो आप उसको को रन करें एक्जीक्यूट करें या सब्सक्राइब करते हैं ताकि उसे रिलेटेड कुछ आपको मिलते हैं इसी तरीके से अगर आपन बात करें प्रॉपर्टीज रगदर जो दिखती है राइड क्लिक के बाद तो आपने पास माउस में कुछ एक और फीचर भी होता है जिसक को पगड़ा आपने ऊपर से लाके चोड़ लिए तो क्या के लाएगा यह आपका है इसी तरीके से अगर अपने नेक्स्ट बात करें तो माउस जो है वह द्रॉइंग के लिए भी यूज आता है जैसे एमस पेंट अगर आप लोग यूज करते हैं आप करी बार जो हैं हम ल करने इसी तरीके से माउस पॉंटर के बारे में बात करें तो माउस पॉंटर आपके पास वह पर आपको दिखाए देता है कई बार लोगो उसको कर देते हैं तो करसर तो आपके पर क्या हो गया वहां पर कह सकते हैं कि जो इस तरीके से हम लोग यहां पर डिसक्स कर लेकिए कि माउस जो होते हैं पिर आपके पास तीन ताइब के होते हैं जिसने एक हम लोग क्या सकते हैं मेकनिकल माउस कहा करते हैं अपने पास आता है अप्त मेकनिकल माउस है तो ऑप्तिकल माउस जो है पास देखने माउस के बारे में लोग वह नहीं माउस के ऊपर कुछ लुक्क कर सकते हैं डुबल क्लिक कर सकते हैं कर सकते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं किसी कुछ तो आज इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इतने ही टॉपिक को डिसकस कर लिए हैं तो दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में लेकिन दोस्तों अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजिए उसके अलावब दोस्तों कमेंट में जरूर कुछ बताइए कि आप और मुझे क्या कुछ एक्सटक्ट करते हैं मैं अपने वीडियो को और किस तरीके से इंप्रूब कर सकता हूं तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए आप मेरे स सब्सक्राइब बने रहिए थैंक यू